गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स, क्लास फॉर्थ, चैप्टर पान, एक्सराइस फॉर, राइट दा सक्सेसर ओफ, कॉशन बन है, राइट दा सक्सेसर ओफ, थर्ड में भी आप लगों ने कॉशन किये हुए हैं, सक्सेसर हमेशा एक नमबर बादवाला, एक नमबर जस्ट बादवाला सक्सेसर कहलाता है, तो 13,598, यहाँ पर हम लास की दो डिजट देखेंगे और इनको चेंज करतेंगे, 98 के बाद में क्या आता है, 99, तो सक्सेसर होगा, 13,598 का, 13,599, बी वाला देखें, 25,009, तो 25,009 के जस्ट बाद भी क्या आएगा, 9 के बाद क्या आता है, 10, 25,000, 10, ओकी, कॉश्चन 2, राइट ना प्रिडैसर ओफ, प्रिडैसर एक नमबर पहले वाला, ठीक है, जस्ट पहले वाला नमबर प्रिडैसर कहलाता है, तो 98 से जस्ट पहले क्या आता है, 97, बागी नमबर सेम तो सेम, 39,400, 39,400, 98 की जगे 97, तो यह नमबर इसका सब प्र 57,000 का प्रिडैसर, 56,999, तो यहां आप confused हो सकते हैं, इसलिए मैंने आपको minus करके भी दिखाया है, आप minus करके, एक नमबर, 1 इसमें से minus कर देंगे, तो हमारे पास प्रिडैसर आ जाएगा, और 1 प्लस कर देते हैं, तो हमारे पास successor आ जाता है, तो यहां मैंने minus करके दिखाय 99, question 3, write greater than, less than or is equal to in the boxes, दोनों नमबर्स में आप read करो, 10,337, 10,370, तो 337 बड़ा है या 370 बड़ा है, obviously 370 बड़ा है, तो हम sign इस तरह से लगा देगे, B, 72,478, 72,378, तो 72,72 दोनों में सेम है, 478 बड़ा है या 378 बड़ा है, तो 478 बड़ा है, हम sign इस तरह से लगाएगे, question 4, circle दा largest number, यह सभी numbers हम read करेंगे, और इसमें से जो number सबसे बड़ा होगा, उसे हम circle करेंगे, 1,23,410, 1,23,425, 1,23,570, 1,23,620, 1,23,620, 1,23,000 सभी में सेम है, last के 3 numbers हमें देखने है, 1,10,100 प्लेस पे जो है, 410, 425, 517 और 620, 620 सबसे बड़ा है, तो इस number को हम circle कर देंगे, question 5, arrange in ascending order, ascending order में हम क्या करते हैं, ascending order में हम numbers को छोटे से बड़े के order में set करते हैं, तो हम सारे numbers read करेंगे, और फिर देखेंगे कि सबसे छोटा number कौन सा है, और उसके बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, सबसे बड़ा, इस तरह से इन numbers को set करेंगे, तो 20,280, 20,820, 20,000, 28, 20,082, इन सभी numbers में 20,000 same है, हम last के तीन numbers देखेंगे, तो 20,028 सबसे छोटा है, उसके बड़ा 20,082, उसके बड़ 20,280 और 20,820, इस तरह से हम इसको ascending order में set करतेंगे, बाकी के हैं, आप अपने आप करेंगे, do it yourself, next आता है, arrange in descending order, question 6 है ये आपका, same ascending order की तरह है, descending order में हम बड़े से छोटे में set करेंगे, सबसे पहले सबसे बड़ा number, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, और इस तरह से last में सबसे छोटा number लिखा जाएगा, तो सभी numbers को read करो, 92,173, 93,234, 90,148, 92,345, 91,171, इन सभी numbers में 90,148 सबसे छोटा है, और 93,234 सबसे बड़ा है, तो सबसे बड़ा number हम पहले लिखेंगे, 93,234, उससे छोटा है, 92,1345, और उसके बाद है 92,173, फिर है 91,172, और last में आएगा 90,148, जो कि सबसे छोटा था, ठीक है, इस तरह से हम बड़े से छोटे के order में सेट कर देंगे, बाकी questions आप इसके B और C पार्ट खुद करेंगे, exercise 4 हमारी complete होती है, thank you,